Hello guys, it's me Shaklain. Hope you all guys are doing well. तो गाइज अभी रिसेंटली ही ट्वेंटी सेकेंड नवंबर 2023 को NMC ने न्यू गाइडलाइन निकाला है रिगार्डिंग फिलीपींस एडमिशन। फिलीपींस में जो बीएस कोर्स चल रहा है रिगार्डिंग उसके, और फिर एफएमजी का जो टाइम ड्यूरेशन है टेन ईयर जो है टाइम लिमिट, उसको क्लियर करते हुए, और यूक्रेन रिटर्न जो स्टूडेंट है उनके रिगार्डिंग जो भी कंफ्यूजन है सारे को क्लियर करते हुए। तो गाइज अभी बात करेंगे हम लोग डिटेल में। पहले बात करते हैं यूक्रेन रिटर्न जो स्टूडेंट उन्होंने सिक्स ईयर तक ऑफलाइन मोड में क्लासेस की हैं और फिर एग्जाम दिया हुआ है, उनके लिए प्रोसेस सेम ही है। उन्हें नॉर्मली इंडिया आना है, एफएमजी एग्जाम क्लियर करनी है, वन ईयर ऑफ इंटर्नशिप करनी है और उसके बाद उन्हें परमानेंट लाइसेंस मिल जाएगा। और गाइस सेकेंड वो स्टूडेंट है जिनका सिक्स ईयर ब्रेक हो गया है due to any world situation और एनी पेंडेमिक रीजन, उन्हें वन ईयर ऑफ क्लर्कशिप करनी पड़ेगी, जो करने के लिए डीएमई या SMC student medical council college provide करेगी, इंडियन मेडिकल कॉलेज, जिसमें उन्हें वन ईयर ऑफ इंटर्नशिप करनी पड़ेगी। उसके बाद ही उन्हें एफएमजी क्लियर करके वन ईयर ऑफ इंटर्नशिप करने के बाद उन्हें परमानेंट लाइसेंस मिल पाएगा। और वो स्टूडेंट जिनका फिफ्थ ईयर ब्रेक हुआ है due to any pandemic reason और एनी वर्ल्ड रीज़न, उन्हें उनका ऑनलाइन गया हुआ है, एग्ज़ाम ऑनलाइन हुई है, उन्हें टू इयर्स ऑफ इंटर्नशिप करनी पड़ेगी। वो कॉलेज भी डीएमई या एसएमसी ही प्रोवाइड करेगी, जहाँ पे उन्हें स्टिपेंड मिलेगा उसी के अकॉर्डिंग, और फिर उनको तीन साल लग जाएगा। फिर तीन साल बाद उन्हें परमानेंट लाइसेंस मिलेगा, फिर वो इंडिया में प्रैक्टिस कर सकते हैं। और स्टूडेंट जो ट्रांसफ़र लिए हुए हैं रसिया में या फिर कहीं भी, सपोज रसिया में लिए हुए हैं, उन्हें नॉर्मली यहाँ के अकॉर्डिंग सिक्स ईयर तक कंप्लीट करनी पड़ेगी और उसके बाद यहाँ की लाइसेंसी लेने के बाद इंडिया में एफएमजी क्लियर करके वन ईयर ऑफ इंटर्नशिप करने के बाद उन्हें फाइनल इंडिया में लाइसेंस, परमानेंट लाइसेंस मिल जाएगा। फिर वो इंडिया में कंटिन्यू कर सकते हैं, अपना प्रैक्टिस कर सकते हैं। और गाइज हमारा नेक्स्ट पॉइंट है रिगार्डिंग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो गाइज जो स्टूडेंट 2018 के बाद अब्रॉड जाकर mbbs कर रहे थे बट उनका नीट क्लियर नहीं था, एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट लेना होगा। जो बच्चे बीएस कोर्स कर रहे हैं या फिर प्री मेडिकल या लैंग्वेज, उन्हें भी इम्पोर्टेंट है कि सर्टिफिकेट ले। और गाइज हमारा लास्ट जो पॉइंट है वो है regarding time duration of FMG। तो कुछ टाइम पहले एफ एम NMC ने ये बोला था कि जो टाइम ड्यूरेशन होना चाहिए अपना MBBS plus FMG वो टोटल टेन इयर्स होना चाहिए। जैसा कि हम लोग रसिया में तो six year of MBBS और फिर उसके बाद फोर ईयर के अंदर ही अपने एफएमजी क्लियर करनी है, टोटल टेन इयर्स। बट अब ऐसा है कि अब अपना mbbs क्लियर करने के बाद छः साल के बाद हमें टेन ईयर का टाइम मिलेगा, उसमें हमें क्लियर करनी होगी एफएमजी। तो टोटल ऑलमोस्ट हो जाते हैं सिक्स ईयर के बाद, यानी सिक्सटीन ईयर्स। तो ऐसा है कि अपना MBBS क्लियर करने के बाद टेन इयर्स का टाइम मिल रहा है। ये बहुत बड़ी रिलीफ है, बहुत सही चीज़ है हमारे लिए। तो ये सब चीज़ें हैं। Hope you guys like this video. If you have any question then you can message me और you can write in comment section. तो guys bye, do like, subscribe and share. Bye guys.